आज के इस वीडियो में आप सभी को क्लास टेंथ में जितने भी बच्चे हैं जिनका कल मैथमेटिक्स का एग्जामिनेशन है उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है। और इस वीडियो में आप सभी को कुछ ऐसे क्वेश्चंस कराऊंगा जिनके पेपर में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। मैं आपको फॉर्मेट बता देता हूँ किस हिसाब से आपका पेपर आएगा। आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें आपके टोटल फोर्टीन क्वेश्चंस होंगे जो डिवाइड होंगे तीन सेक्शंस में, ए, बी और सी में। सारे के सारे क्वेश्चन करना कंपलसरी होगा। सेक्शन ए में आप सभी के टोटल छः क्वेश्चन रहेंगे और उसमें आपके हर क्वेश्चन दो दो मार्क्स के रहेंगे और internal choices has been provided in two questions. जैसे कि आप सभी को इसमें बोला नहीं जाएगा कि आप इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, आपको एक क्वेश्चन के बाद उसमें और करके उसी के नीचे दूसरा क्वेश्चन दे देंगे और उन दोनों में से आपको एक अटेम्प्ट करना होगा। सेक्शन बी आप सभी का, सेक्शन बी में आप सभी से चार क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो तीन तीन मार्क्स के रहेंगे और उसमें भी same to same internal choices होंगी। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया, दो क्वेश्चंस में आपको एक अटेम्प्ट करना होगा। सेक्शन सी में आपके फोर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो फोर मार्क्स के रहेंगे और उसमें भी आपको इंटरनल चॉइसेस मिलेंगी और उसमें आपके दो केस स्टडी भी होंगे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी को मेरी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर है आप सभी का find the value of m so that the quadratic equation, quadratic equation मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप सभी की m x bracket x minus seven plus में forty nine is equal to में जीरो। यहाँ पर आपके इक्वल रूट्स हैं, टू इक्वल रूट्स, तो फिर यहाँ पर जो आपकी डी की वैल्यू होगी वो जीरो होगी। यहाँ पर से आप इसको कंपैरिजन कर सकते हैं ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस सी से इज इक्वल टू में जीरो। पर अभी आपको इसमें क्या करना है, इसमें आपको मल्टीप्लाई करना है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा आपका एम एक्स स्क्वायर माइनस में सेवन एम एक्स प्लस में forty nine is equal to में जीरो। और यहाँ पर से जब आप इसको कंपेरिजन करेंगे तो फिर यहाँ पर से आपकी ए की वैल्यू आ जाएगी एम, बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस का सेवन एम। अगर किसी बच्चे को ये पता नहीं लग रहा कि बी की वैल्यू कैसे आएगी तो फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका एक्स के साथ बी है तो फिर यहाँ पर भी आपको एक्स हटा देना है और यहाँ पर जो आपका बच गया ये आपकी बी की वैल्यू होगी, यानी कि आपकी बी की वैल्यू होगी माइनस का सेवन एम और वही यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर आपकी सी की वैल्यू होगी, सी की वैल्यू ये होगी प्लस का फोर्टी नाइन। अब इसको हम डी के फॉर्मूले में यूज कर देते हैं, ये हो जाएगा आपका b square minus four a c is equal to में जीरो, क्योंकि टू इक्वल रूट्स हैं। यहाँ पर से आपकी बी की वैल्यू होगी माइनस का सेवन एम, इस पूरे का होल स्क्वायर माइनस में फोर मल्टीप्लाई ए की वैल्यू आपकी एम, सी की वैल्यू है forty nine is equal to में जीरो।
इसका आएगा आपका forty nine m square minus में ये आएगा आपका one ninety six m is equal to में जीरो। अब इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे फोर्टी नाइन एम, ये बच जाएगा हमारा m minus four is equal to में जीरो। अब यहाँ पर से एक ब्रैकेट में आ गया हमारा फोर्टी नाइन एम और एक ब्रैकेट में आ गया हमारा m minus four is equal to में जीरो। तो फिर यहाँ पर से आपकी फोर्टी नाइन एम की वैल्यू जीरो हो जाएगी और यहाँ पर से आपकी एम माइनस फोर की वैल्यू जीरो हो जाएगी। यहाँ पर से आपकी एम की वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव फोर और यहाँ से आपकी एम की वैल्यू आ जाएगी जीरो। तो फिर ये दोनों आपके इसके आंसर हो जाएंगे। पर यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपकी जो एम की वैल्यू जीरो है ये आपकी रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि जब आप यहाँ पर एम की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो फिर आपका जो एक्स स्क्वायर वाला यहाँ पर है ये, ये आपका जीरो हो जाएगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन जब होती है जब उसकी हाईएस्ट पावर टू होती है, तो फिर यहाँ पर आपकी हाईएस्ट पावर टू नहीं रहेगी, इसलिए हम एम की वैल्यू जीरो पुट नहीं करेंगे। तो फिर आपको ये पता लग गया होगा यहाँ से कि एक्स स्क्वायर का जो यहाँ पर कॉफिशियंट है, इसका जो यहाँ पर कॉफिशियंट है ये आपका कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपसे के सामने, the curved surface area of a right circular cone is one two three two zero. यहाँ पर जो आपको सी एस ए दे रखा है कोन का, वो दे रखा है आपको वन टू थ्री टू जीरो और यहाँ पर आपको रेडियस दे रखा है, रेडियस फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर और यहाँ पर आपको हाइट फाइंड करनी है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। सी एस ए होता है कोन का pi R L is equal to में वन टू थ्री टू जीरो और यहाँ पर आपका रेडियस पता ही है आपको, पाई की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven, radius हो गया हमारा फिफ्टी सिक्स और एल होता है हमारा स्लांट हाइट वन टू थ्री टू zero और यहाँ पर से ये कट जाएगा आपका एट बार में, L is L is equal to में one two three two zero divided by eight multiply twenty two. अब इसको हम क्या करते हैं, इलेवन के टेबल से डिवाइड कर देंगे। इलेवन आता है एक बार में, यहाँ पे बचा हमारा वन, वन कैरी गया, यहाँ पे बच गया हमारा वन, टू कैरी गया, ये हो गया हमारा टू और ये जीरो, ये आता है हमारा टू बार में, टू से इसको काटेंगे ये आ जाएगा हमारा फाइव सिक्स जीरो, एट से इसको काट देंगे ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी। यहाँ पर आपको स्लांट हाइट आपने निकाल ली सेवेंटी सेंटीमीटर, यहाँ पर आपने रेडियस निकाल ली फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर, यहाँ पर आपको हाइट फाइंड करनी थी। तो फिर आपका फॉर्मूला होता है L square is equal to में आर स्क्वायर प्लस में एच स्क्वायर। एल स्क्वायर यानी कि सेवेंटी का स्क्वायर इज इक्वल टू में आर का स्क्वायर यानी कि फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर प्लस में एच का स्क्वायर। यहाँ पर इसका स्क्वायर करेंगे ये आएगा आपका फोर नाइन डबल जीरो और इसका स्क्वायर करेंगे ये आ जाएगा आपका थ्री वन थ्री सिक्स प्लस में एच स्क्वायर। अब H square is equal to में फोर नाइन डबल जीरो माइनस में थ्री वन थ्री सिक्स, इसको माइनस कर लेते हैं, ये आ जाएगा आप सही का फोर सिक्स और सेवन और ये वन इज इक्वल टू में एच स्क्वायर। अब यहाँ पर से आपकी एच की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट में वन सेवन सिक्स फोर, ठीक है। तो फिर यहाँ पर से आपकी हाइट की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी टू सेंटीमीटर। ये आपका इसका आंसर हो गया। हाइट आ गई आपकी फोर्टी टू सेंटीमीटर और यहाँ पर आपको हाइट ही फाइंड करनी थी, तो फिर ये आपका आंसर हो गया। बस यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो ये एल की वैल्यू आई है स्लांट हाइट की, इससे आपको एच की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। कुछ बच्चे क्या करेंगे कि ये जो आपका स्लांट हाइट आई है सेवेंटी सेंटीमीटर, इसी को इतना ही करके छोड़ देंगे, तो फिर उनका आंसर यहाँ पर गलत हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number three. Third question, x upon x plus one plus x plus one divide by x is equal to में थर्टी फोर बाई फिफ्टीन। यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक्स की यहाँ मल्टीप्लाई होगी, हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर प्लस में इसकी यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वन का whole square divided by x bracket x plus one is equal to में थर्टी फोर बाय फिफ्टीन। ये हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर प्लस में वन प्लस में two x divided by x square plus में एक्स इज इक्वल टू में थर्टी फोर बाय फिफ्टीन। यहाँ तक सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर इन दोनों को प्लस कर लेते हैं, ये आ जाएगा हमारा टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में one divided by x square plus में एक्स इज इक्वल टू में thirty four by fifteen. Cross multiply करेंगे, ये आ जाएगा हमारा थर्टी एक्स स्क्वायर प्लस में थर्टी एक्स प्लस में फिफ्टीन इज इक्वल टू में थर्टी फोर एक्स स्क्वायर प्लस में थर्टी फोर एक्स। अब थर्टी एक्स स्क्वायर को हम इधर ले आएंगे, ये हो जाएगा हमारा thirty four x square minus में थर्टी एक्स स्क्वायर और यहाँ पर ये जो हमारा प्लस का थर्टी फोर एक्स है और यहाँ पर से ये माइनस का थर्टी एक्स को एक्स हो जाएगा और माइनस का फिफ्टीन इज इक्वल टू में जीरो। अब यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ये हो जाएगा आपका फोर एक्स स्क्वायर प्लस में फोर एक्स माइनस में फिफ्टीन इज इक्वल टू में जीरो। इसको फैक्टराइज करते हैं, इसकी मिडल टर्म स्प्लिट हो जाएगी ten x minus six x में माइनस का फिफ्टीन इज इक्वल टू में जीरो। अब यहाँ पर से इन दोनों में से कॉमन आएगा हमारा टू एक्स और ये हो जाएगा हमारा टू एक्स प्लस फाइव। इन दोनों में से कॉमन लेंगे, ये हो जाएगा हमारा माइनस का थ्री, ये हो जाएगा हमारा टू एक्स प्लस में फाइव इज इक्वल टू में जीरो। एक ब्रैकेट में आ जाएगा आपका टू एक्स माइनस का थ्री, एक ब्रैकेट में आ जाएगा two x plus five is equal to में जीरो। तो फिर यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाय टू और यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस का फाइव बाय टू।
ये दोनों आपके करेक्ट आंसर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन है आप सही के सामने। यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है आपको करना क्या है, इसको सीधा लेट कर लेना है एक्स के इक्वल। लेट इसको हमने एक्स के इक्वल लेट कर लिया, ये हो जाएगा हमारा six plus under root six plus under root six and so on. यहाँ पर आपको करना क्या है, आप होल स्क्वायर करना है दोनों तरफ, स्क्वायरिंग बोथ साइड। ये हो जाएगा आपका x square is equal to में इसमें से एक सिक्स बाहर आ जाएगा और ये हमारा कंटिन्यू ऐसे ही चलेगा। अब यहाँ पर x square is equal to में सिक्स प्लस, अब यहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो फिर ये वाली टर्म आपकी सेम यही है और ये वाली टर्म एक्स के इक्वल है, तो फिर इसकी जगह पे मैं एक्स लिख सकता हूँ। अब यहाँ पर से आप इसको इधर ले आएंगे, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का सिक्स इज इक्वल टू में जीरो। एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस में टू एक्स लिख सकता हूँ इज इक्वल टू में जीरो। इन दोनों में से कॉमन आ जाएगा एक्स, ये हो जाएगा हमारा एक्स माइनस थ्री और यहाँ पर हमारा माइनस का सिक्स भी है, और इन दोनों में से कॉमन आ जाएगा हमारा माइन प्लस का टू, ये हो जाएगा हमारा x minus three is equal to में जीरो। एक ब्रैकेट में आ जाएगा हमारा एक्स प्लस टू, एक ब्रैकेट में आ जाएगा हमारा x minus three is equal to में जीरो। यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ गई माइनस का टू और यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ गई प्लस का थ्री। तो फिर यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा थ्री। इसका आंसर आपके आ गया आपका थ्री। फोर्थ क्वेश्चन भी हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है आप सभी के सामने। यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन प्रूफ में भी आ सकता है, मैंने यहाँ पर आपको एमसीक्यू के फॉर्म में दिया है। यहाँ पर आपको एक इक्वेशन दे रखी है ये पूरी की पूरी, और यहाँ पर आपको इसके इक्वल रूट्स दे रखे हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि इन सब में से इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। यहाँ पर हम सबसे पहले मैं आपको इक्वेशन लिख लेता दोबारा से। ये हो जाएगा आपका ए स्क्वायर प्लस में B square multiply by x square minus में two bracket A C plus में B D multiply by x plus में सी स्क्वायर प्लस में D square is equal to में जीरो। यहाँ पर आपको इसके इक्वल रूट्स दे रखे हैं, तो फिर यहाँ पर जो आपकी डी की वैल्यू होगी वो जीरो होगी। यहाँ पर से ये जो आपकी ए की वैल्यू होगी वो होगी ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, बी की वैल्यू होगी माइनस का टू ब्रैकेट में ए सी प्लस में बी डी, सी की वैल्यू हो जाएगी आपकी सी स्क्वायर प्लस में डी स्क्वायर। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। डी इज इक्वल टू में जीरो होगा, डी की वैल्यू होती है आपकी बी स्क्वायर माइनस में four A C is equal to में जीरो, बी की वैल्यू आपकी माइनस का two bracket A C plus में बी डी और इस पूरे का होल स्क्वायर माइनस में फोर मल्टीप्लाई ए सी यानी कि ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर और सी स्क्वायर प्लस में D square is equal to में जीरो। चलिए सॉल्व कर लेते हैं।
ये आ जाएगा आपका फोर ब्रैकेट में ए सी प्लस में बी डी का होल स्क्वायर माइनस में फोर ब्रैकेट में ए स्क्वायर किससे मल्टीप्लाई होगी, A square C square plus में A square D square plus में B square C square plus में B square D square is equal to में जीरो। इस पूरी इक्वेशन को जब हम फोर से डिवाइड कर देंगे ये हो जाएगा हमारा ए सी प्लस में बी डी का होल स्क्वायर माइनस में फोर आपका डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पर बच जाएगा आपका वन और ब्रैकेट ओपन होगा, ये हो जाएगा आपका A square C square minus में A square D square minus में B square C square minus में B square D square is equal to में जीरो। अब ये वाला ब्रैकेट ओपन करते हैं, ये हो जाएगा आप सभी का A square C square plus में B square D square plus में two A B C D minus में ए स्क्वायर सी स्क्वायर माइनस में A square D square minus में B square C square minus में B square D square is equal to में जीरो। अब यहाँ पर से ये कटने स्टार्ट हो जाएंगे, ये भी कट गया, ये इससे कट गया, और यहाँ पर जो आपका बचा माइनस का A square D square minus का बी स्क्वायर सी स्क्वायर और प्लस का two A B C D is equal to में जीरो। पूरी इक्वेशन को जब हम माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे ये हो जाएगा हमारा A square D square plus में A square C square minus में two A B C D is equal to में जीरो। ये होता है आपसे का A D minus B C का whole square is equal to में जीरो। यहाँ पर से आपकी ए डी की वैल्यू क्या आएगी, बी सी के इक्वल, और यहाँ पर से A D is equal to में जब बी सी आ गया तो फिर आप ऑप्शन में चेक कर लीजिए, कर लेंगे कि आपका कौन सा आंसर ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, A D is equal to में बी सी, ये आपका प्रूफ में भी आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो सिक्स क्वेश्चन आपसे का ये एपी से रहेगा। यहाँ पर आपको कंसेक्यूटिव टर्म्स दिए हैं तीन, और यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। इस क्वेश्चन में मैंने आप सभी को बहुत बार बता रखा है, यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ए बी और सी लिख लेना है इसके ऊपर। फिर यहाँ पर मैंने आपको फॉर्मूला बता रखा है two B is equal to में ए प्लस सी, यहाँ पर आपकी बी वाली टर्म होगी ये पूरी, और यहाँ पर आपकी ए वाली टर्म ये, और सिमिलरली सी की वैल्यू ये। यहाँ पर से आपको वैल्यू पुट कर देनी है, बी की value one by x plus three is equal to में ए की value one by x plus two plus में one by x plus five C की वैल्यू। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, two by x plus three is equal to में इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा हमारा एक्स प्लस फाइव, इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा हमारा x plus two divided by.
एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स प्लस में टू एक्स प्लस में टेन। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, two by x plus three is equal to में ये हो जाए हमारा टू एक्स प्लस में seven divided by x square plus में सेवन एक्स प्लस में टेन। अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसकी इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाए हमारा टू एक्स स्क्वायर प्लस में फोर्टीन एक्स प्लस में ट्वेंटी is equal to में टू एक्स प्लस में seven multiply by x plus three. ठीक है, टू एक्स स्क्वायर प्लस में फोर्टीन एक्स प्लस में ट्वेंटी इज इक्वल टू में टू एक्स के इससे मल्टीप्लाई होगी, ये हो जाए हमारा टू एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्स एक्स प्लस में सेवन एक्स प्लस में twenty one. Two x square से टू एक्स स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ पे बच गया हमारा फोर्टीन एक्स प्लस में ट्वेंटी इज इक्वल टू में ये हो जाएगा हमारा थर्टीन एक्स प्लस में ट्वेंटी वन। अब इसको इधर ले आते हैं, फोर्टीन एक्स माइनस में थर्टीन एक्स और यहाँ पर से ट्वेंटी वन माइनस का ट्वेंटी, ये हो जाए हमारा एक्स इज इक्वल टू में वन। एक्स की वैल्यू आ गई आपकी यहाँ पर से वन, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन आप सभी के सामने, इसमें आपसे पूछा गया है कि आपको यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करनी है। जब यहाँ पर आपको कंडीशन दे रखी है, फर्स्ट टर्म दे रखा है यहाँ पर आपको, यानी कि ए वन, और यहाँ पर आपको लास्ट टर्म दे रखी है इलेवन, और यहाँ पर आपको सम दे रखा है यानी कि एस एन दे रखा है आपको थर्टी सिक्स। तो फिर यहाँ पर आपको फॉर्मूला पता ही है, एस एन का आपका फॉर्मूला होता है एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस एल। ठीक है, एस एन की वैल्यू आपकी थर्टी सिक्स है, इज इक्वल टू में एन बाई टू, यहाँ पर आपको एन की वैल्यू फाइंड करनी है, एन की वैल्यू यहाँ पर आपको फाइंड करनी है, ए प्लस एल यानी कि वन प्लस इलेवन, ये हो जाएगा आपका thirty six is equal to में N by two multiply by twelve, ये हो जाएगा आपका सिक्स, और एन की वैल्यू आ जाएगी थर्टी सिक्स बाय सिक्स यानी कि सिक्स, आपका इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सही का, इसमें आपको ये वाला एंगल दे रखा है फिफ्टी एट डिग्री और यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू बतानी है, यानी कि एंगल ए टी क्यू की वैल्यू यहाँ पर आपको बतानी है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले प्रॉपर्टी याद होगी कि ये वाला जो आपका एंगल होता है इसके डबल होता है, तो फिर ये वाला एंगल आपका कितना हो जाएगा, ये वाला इसके हाफ होगा, इस वाले के हाफ होगा, यानी कि ये वाला हो जाएगा आपका फिफ्टी एट बाय टू यानी कि ट्वेंटी नाइन। ये आ गया, ये आ गया आपका ट्वेंटी नाइन डिग्री, ये होता है आपका ninety degree. Twenty nine plus ninety plus x is equal to में fifty one, one eighty degree. यहाँ पर से इन दोनों को प्लस करेंगे, ये आ जाएगा हमारा वन वन नाइन is plus में एक्स इज इक्वल टू में वन एटी डिग्री। यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी वन डिग्री। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नाइन्थ Question है आपसे के सामने, construct a pair of tangents to a circle of radius 4 centimetre which are inclined to each other at 60 degree. यहाँ पर आपको कंस्ट्रक्ट करना है एक सर्कल 4 सेंटीमीटर का। सबसे पहले ये हो गया आपका 4 सेंटीमीटर का सर्कल। आप कंपास के मदद से इसको बनाएंगे और यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक रेडियस एक लाइन खींच देनी है ऐसे करके, और यहाँ पर आपको 120 डिग्री का एंगल बनाना है। फर्स्ट कट लगेगा आपका 60 डिग्री का, सेकंड कट लगेगा आपका 120 डिग्री का, और यहाँ पर आपको इसको मिला देना है। जब आप इसको मिला देंगे, यहाँ पर आपको बनाना है 90 डिग्री का एंगल, यहाँ पर आपको बनाना है 90 डिग्री का एंगल। एंगल बनाने के बाद आपको इन दोनों को ज्वाइन कर देना है। ज्वाइन करने के बाद जहाँ पर ये इंटरसेक्ट करेंगे एक दूसरे को, इसको नाम दे देना पी, कुछ भी दे सकते हैं आप ना यहाँ पे नाम। और ये वाला जो आपका एंगल होगा ये होगा आपका 60 डिग्री, क्योंकि इन दोनों का सम कितना होता है 180 डिग्री। जब हम यहाँ पे 120 डिग्री बनाएंगे, ये वाला एंगल आपको अपने आप 60 डिग्री का मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 10। Question number 10 है आप सही के सामने। The following distribution table shows the mark obtained by a class of 80 students. Find the mode of the distribution. यहाँ पर आपको मोड फाइंड करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी ढूंढनी है। ये होगा आपका 25, इसको आपको मार्क कर लेना है। जब आप इसको मार्क कर लेंगे तो फिर ये हो जाएगा आपका एफ वन, इसके ऊपर वाला हो जाएगा आपका एफ जीरो, इसके नीचे वाला हो जाएगा एफ टू, और ये हो जाएगा आपका लोअर लिमिट। यहाँ पर आपको इसको सॉल्व कर लेना है। एफ जीरो की आपकी वैल्यू आई थी 10, एफ वन की वैल्यू आई थी आपकी 25, एफ टू की वैल्यू आई थी यहाँ पर से आपकी 12, लोअर लिमिट आई थी आपकी 30 और यहाँ पर आपकी हाइट आई थी 10। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर से मैं आपको सॉल्व करवा देता हूँ। आपको यहाँ पर मोड फाइंड करना था। जो आपका यहाँ पर मोड का फॉर्मूला होता है वो होता है यहाँ पर आपका L plus F one minus F zero divided by two F one minus में एफ जीरो माइनस में F two multiply by height. यहाँ पर आपकी एल की वैल्यू है 30 प्लस में F one minus F zero यानी कि twenty five minus ten divided by two multiply F one यानी कि ट्वेंटी फाइव माइनस में एफ जीरो यानी कि टेन माइनस का एफ टू यानी कि twelve multiply by height. Height की वैल्यू आपकी 10।
थर्टी प्लस ये हो जाएगा आपका fifteen divided by fifty minus का ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई बाय टेन। इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये आएगा आपका thirty plus fifteen by twenty eight multiply by ten, यानी कि फाइव, और ये आ गया आपका फोर्टीन। थर्टी प्लस ये आ जाएगा आपका सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय फोर, इसको डिवाइड कर लेंगे, ये आ जाएगा हमारा फाइव पॉइंट थ्री फाइव। इन दोनों को प्लस करते हैं, ये आ जाएगा हमारा thirty five point three five. इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ जितने भी क्वेश्चन मैंने आप सभी को आज कराए हैं, आप सभी इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे और आप सभी के पास जौन सी भी बुक है उन सभी उन सभी क्वेश्चंस की एक दो बार और प्रैक्टिस कर लेंगे। चलिए मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। बाकी मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।